और उस नॉर्दर्न टीम और खैबर पक खैबर पख्तूनख्वा जो दोनों टीमें फाइनलिस्ट है, उनको रात को होटल वालों ने बोला निकलो आप। रात में वो लड़कों को निकाला गया होटल से और लड़के रोडों पे खड़े रहे हैं। नमस्कार, सलाम, जय श्री राम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे, बहुत अच्छे से अपना ख्याल रख रहे होंगे because third wave Omicron जो एक वेव है वो आ गई है दोबारा से और उसने काफ़ी जगह पे हिट किया है badly everywhere around the world. So please जो है जिसने वैक्सीनेशन ले ली है और अपना बूस्टर्स भी ले हुए, still we have to be very much precautions हमें लेने पड़ेंगे। मास्क, सैनिटाइज़र, बार बार हाथ धोए, कपड़े बाहर जाते हैं जैसे आते हैं घर के अंदर वॉश आउट करें again because this is not good sign. Again this thing is happening all around the world. हम एक तरफ सब चीज़ें करने जा रहे थे और अचानक से कोई चीज़ आ जाती है और फिर वो स्टॉप डाल देती है। So please I request to you all कि अपना बहुत अपने परिवारजनों का भी साथ साथ ख्याल रखें। देखिए आपको कुछ हुआ तो ये क्या है कि ये पूरा परिवार को लिपट लेता है, तो इसके अंदर प्लीज़ आप अपना अपने परिवारजनों का बहुत बहुत ख्याल रखें। सर्दी का मौसम है, ट्राई कि उसके अंदर प्रिकॉशंस लें, ज़्यादा से ज़्यादा प्रिकॉशंस लें और अपना जो है आ, सेहत का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। पाकिस्तान cricket में बहुत सारी चीज़ें हुई। पाकिस्तान cricket बोर्ड के हवाले से कुछ बात करूंगा, पाकिस्तान cricket के हवाले से कुछ बात करूंगा और न्यूज़ अच्छी नहीं है, सैड न्यूज़। चाहे वो नए पाकिस्तान cricket बोर्ड ने सीईओ जो बनाए हैं उनको, पहली बात तो उनको I don't think so he should have been given this job, Faisal Hasnain साहब को, because जो उनके सामने कंटेंडर थे uh, वो थे Humayun Fida Hussain. He has been a gem of a person because he has played in Pakistan, he has been the pioneer of the club cricket. उन्होंने क्लब cricket बहुत ज़बरदस्त से खेली, डोमेस्टिक में he was he was amazing, he was a fast bowler and but he knew in and out about Pakistan cricket very much from the grass root level. And अगर वो आते तो पाकिस्तान cricket में डेफिनेटली बहुत ज़्यादा चीज़ें चेंजेस देखने को मिलती। और मज़े की बात तो ये कि रमीज़ राजा जिस डिपार्टमेंट से खेलते थे, एलाइड बैंक से, हुमायूं फ़िदा हुसैन जी भी उसी डिपार्टमेंट में खेलते थे और उन्होंने कैप्टनसी भी की हुमायूं फ़िदा हुसैन ने डिपार्टमेंट के अंडर, उनके अंडर में राशिद लतीफ़ हो गए, रमीज़ राजा हो गए और बहुत से ऐसे लोग खेले। लेकिन बात वहीं आती है ना कि जिसकी पर्ची चल जाती है, जो ईमानदार होता है, जो दयानतदार होता है, जो अपना मेहनत से काम करना चाहता है, उसको मौका नहीं मिलता। और जो बैक डोर से आता है, फैसल हसनैन के अगर बारे में बात करें, वो आईसीसी में थे और जिम्बाब्वेन cricket के अंदर उन्होंने काम किया, लेकिन उनकी बातों से ऐसा लगा कि उनको जॉब मिल गई और जॉब मिलने के बाद जो है, पहले भी हमने देखा कि पाकिस्तान में इंग्लैंड से आके एक बंदे को बैठा दिया था और जिसने पाकिस्तान cricket का बेड़ा गर्क भी किया और वहाँ पर cricket तो ज़्यादा आई नहीं, मतलब बेड़ा गर्क किया। अभी देखते हैं कि ये नए साहब जो है वो क्या करते हैं, फैसल हसनैन साहब।
इनका एक स्टेटमेंट था, इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया, literally come on, I will go, I will share with you all. Pakistan perception and reputation is a problem. Okay, I would see negative headlines or stories about Pakistan being put up on notice boards in the ICC offices. What is this? Uh, मतलब कि ठीक है, आपने ये अवेयरनेस दिखाई, आपने ये बताया कि पाकिस्तान की जो है cricket जब भी जाते थे आईसीसी और बोर्ड्स के ऊपर पाकिस्तान के बारे में बुराई कहता था, हर चीज़ नेगेटिव ही होती थी। अभी उसको सुधारें ना आप लोग, आप लोग आ गए हॉल ऑफ फेम पर आ गए, अब इसको सुधारें, पाकिस्तान का जो इमेज है उसको बेहतर करें, पाकिस्तान की cricket बेहतर करें, पाकिस्तान के अंदर और ज़्यादा जो है cricket लेके आए। और इस तरह की न्यूज़ जो आप बातें कर रहे हैं उसके अंदर क्या होता है, इसका एक एग्ज़ाम्पल अभी बताता हूँ अभी क्या हुआ। पाकिस्तान डोमेस्टिक में फाइनल हो रहा है, होने जा रहा है Quaid E Azam Trophy का, one of the best tournament, करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट हुई हुई है, करोड़ों रुपए इन्वेस्टमेंट है, बड़े बड़े स्टार्स खेलते हैं, सारे टेस्ट क्रिकेटर्स खेलते हैं, and Quaid Azam trophy is one of the top notch tournament of the domestic cricket. उसके अंदर क्या हुआ कि पाकिस्तान cricket बोर्ड ने जिस होटल के अंदर टीमें रुकनी थी 22 दिसंबर तक की बुकिंग करवाई थी, और उस नॉर्दर्न टीम और खैबर पक, खैबर पख्तूनख्वा जो दोनों टीमें फाइनलिस्ट है, उनको रात को होटल वालों ने बोला निकलो आप। रात में वो लड़कों को निकाला गया होटल से और लड़के रोडों पे खड़े रहे हैं। ये तो हाल है, तो हमारा बैड नेम क्यों नहीं होगा भाई? वाई? यही रीज़न है, हमें पता ही नहीं है। मीडिया में रिपोर्ट हुआ, किसी जर्नलिस्ट ने मीडिया में रिपोर्ट किया, उसके बाद PCB को अंदाज़ा हुआ अरे टीम बाहर हो गई, फिर उस पर एक्शन लेंगे। एक्शन क्या लेंगे यार, आपके नेशनल प्लेयर है, और मैं तो अगर हूँ इस जगह पे, even the players should stand for it, और उनको चाहिए we are not playing. Biosecure bubble की खिलाफ वर्जी हो गई है, मतलब कि सारा बेड़ा गर्क कर दिया आप लोग ने। अभी वो लड़के बेचारे रात में उनको निकाल के आपने एक लोकल होटल के अंदर, फाइव स्टार होटल से निकाल के एक लोकल होटल में डाल के एक रूम के अंदर दो दो प्लेयर, मतलब ओमिक्रॉन इतना बढ़ गया है, वायरस इतना बढ़ गया है, कोविड इतना ज़्यादा फैल रहा है, तो आपने धज्जियाँ उड़े दी, मतलब कि पूरी की पूरी, मतलब what is this going on. तो इसी की वजह से हमारा बैड नेम होता है जब हम डोमेस्टिक cricket में भी इस तरह की सिचुएशन करते हैं, इस तरह की हालत करते हैं। मैं होता उन दोनों टीमों के अंदर तो मैं तो कहता कि we are boycotting, we are not playing the final, फ़ौरन अपने अपने घर चले जाते हैं, that's it, because not safe. कल उठ के अगर हमें कुछ हो जाए, प्लेयर में से किसी को कुछ हो, किसी को वायरस हो, वो बेचारा घर जाता है, उसकी पूरी फैमिली इफेक्ट हो जाएगी उससे।
PCB सोई पड़ी हुई है, उनको पता ही नहीं है, वो पैसे बनाने के लिए घूम रहे फिर रहे, कभी उनके पास कभी इनके पास। डोमेस्टिक को तो देखे, पैसा लगाया है, इतना करोड़ों का पैसा आप लगाते हो, लेकिन उसको देखो तो सही कि उसको प्रॉपर तरीके से चला तो रहे। जो लोग आपने रखे हुए हैं PCB में काम करने वाले, वो काम कर रहे हैं कि नहीं? जो जो डोमेस्टिक का स्ट्रक्चर बनाते हैं, होटलिंग करते हैं, वो करते हैं, उनकी गलती है, उनको फायर कर देना चाहिए, फ़ौरन ही फायर कर देना चाहिए। रमीज़ राजा साहब जो एक्शन है उन्होंने कह रहे हैं कि मैं इन्वेस्टिगेट करूँ, इन्वेस्टिगेट कोई चीज़ नहीं। ऐसे तो एक और प्लेयर है, उनके ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन चल रही है, उसका भी अभी तक खुल के सामने नहीं आया है, लेकिन वो भी लगता है अंडर the carpet चला जाएगा, क्योंकि पावर होल्ड करते हैं वो, तो उनका भी अंडर कारपेट चला जाएगा। लेकिन जब तक ये चीज़ें चलती रहेगी ना, तो इस तरह की चीज़ें होती रहेगी और आईसीसी के ऑफिस के अंदर हमें हमेशा पाकिस्तान की बैड नेम ही दिखाई पड़ेगा हमेशा से वहाँ पर। तो ये फैसल हसनैन साहब आए हुए हैं, ठीक है, हुमायूं फ़िदा हुसैन साहब को जो मैं इसके लिए कह रहा था कि अगर जो बंदे ने पाकिस्तान में बैठ के काम किया हो, पाकिस्तान की मट्टी के साथ काम किया हो, उसको दर्द पता है कि एक डोमेस्टिक के अंदर कितनी प्रॉब्लम्स है, हर जगह क्या क्या प्रॉब्लम है, क्या चीज़ें सही होनी है, he can be the best man to do the job for Pakistan cricket. लेकिन ऐसा नहीं हुआ। चले ठीक है, इन फैसल हसन साहब ने आ, कोई ज़ोर लगाया होगा मतलब आने के लिए। जिम्बाब्वे में थे, जिम्बाब्वे की cricket का तो हाल का आपको पता ही है कि जिम्बाब्वे की cricket के अंदर आ, जो है उनका उनके पास फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, उनकी टीम में प्रॉब्लम है, मतलब कि जिम्बाब्वे का भी टीम ऊपर नहीं गई। पहले साहब आए थे लंदन इंग्लैंड से आए थे, उन्होंने भी जिस काउंटी के लिए काम किया था वो काउंटी भी इतनी ऊपर नहीं गई, वो भी हमेशा नीचे की तरफ ले, उनका फाइनेंशियल भी इतना अच्छा नहीं रहा। तो ऐसे लोगों को ला के बैठा के पीआर के ऊपर बैठा देते हैं, किस पॉलिटिकली अफिलेशन होती है, ज़ोर होता है तो वो ला के बैठ जाते हैं और फिर प्लेयरों के साथ ज़्यादती होती है और वो ज़्यादती होती रहेगी। मेरे साथ ज़्यादती हो रही है, बाकी प्लेयरों के साथ ज़्यादती हो रही है, मतलब कि ये ज़्यादतियाँ चलती रहेगी। लेकिन इनको जिन्होंने पाकिस्तान को बेहतर करना है ना, तो वो सबसे पहले अपने प्लेयर्स के बारे में सोचा है, ना कि वो किसी और चीज़ के बारे में सोचता है। प्लेयर्स की वजह से बोर्ड है, बोर्ड की बोर्ड की वजह से प्लेयर नहीं है। अगर प्लेयर cricket खेलेंगे तो बोर्ड होगा, और प्लेयर्स को जितनी रिस्पेक्ट देनी चाहिए मेरे ख्याल से वो पाकिस्तान cricket बोर्ड नहीं देती है। ये मैटर के अंदर भी जो है पाकिस्तान cricket बोर्ड ने स्टेप लिया, लेकिन अभी तक कोई खुलासा नहीं मिला। ट्वेंटी फिफ्थ को फाइनल है, बट स्टिल चाहूँ कि ये जो फाइव स्टार होटल है, सबसे पहले इनको तो आप क्या लंबे लंबे कॉन्ट्रैक्ट्स करते हैं इनके साथ, सारा कुछ करते हैं, सबसे पहले इनके साथ कॉन्ट्रैक्ट ही ख़त्म कर देना चाहिए। No more staying in this hotel any more, finish. मेरे ख्याल से इस तरह के hard step, hard core step लेंगे तो हमारी cricket इंप्रूव होगी और प्लेयर्स को रिस्पेक्ट मिलेगी। रमीज़ भाई ने बात की थी ड्रॉप इन पिचेस की, बात की थी कि ड्रॉप इन पिचेस पाकिस्तान में लेके जाए। मेरे ख्याल से ड्रॉप इन पिचेस की ज़रूरत नहीं है। आ, मेरे ख्याल से विकटें बनाने वाले जो है उनको बेहतर कर दे, उनको एजुकेट कर दे, उनको ऊपर वो कर दे, because Pakistan ने जितने सुपरस्टार दिए वो ड्रॉप इन पिचेस के अलावा ही दिए।
पाकिस्तान वर्ल्ड कप जीता, न्यूजीलैंड में जाके परफॉर्म करता है या कहीं भी जाके परफॉर्म करता है, वहाँ ड्रॉप इन पिचेस होती है, लेकिन पाकिस्तान का कल्चर और पाकिस्तान के अंदर ड्रॉप इन पिचेस का जो आइडिया है वो फ्लॉप है। Because I don't think so कि क्यूरेटर की ज़रूरत है। एक अच्छा क्यूरेटर, पढ़ा लिखा क्यूरेटर हो, बाउंसी ट्रैक बनाना आते हो, ऑफ सीज़न के अंदर विकटों पे काम करे और सीज़न जब शुरू हो तो एक अच्छी फ्रेश विकटें हो टीमों के लिए, वो ज़रूरत है। ड्रॉप इन पिचों से आप कॉस्ट भी बढ़ा दोगे, वो पैसा जो है स्कूल cricket पे लगा दे। खाली बोलने से काम नहीं होता है, काम करने से काम होता है कि इतना पैसा लगाएंगे स्कूल cricket, grass root level पर cricket को बेहतर करें। और जो है पाकिस्तान की जिस तरह का इमेज है all around the world cricket के हिसाब से, वो जितना डिक्लाइन की तरफ है, जितना फैस मैं नहीं कह रहा हूँ, फैसल हसनैन साहब ने कहा और ये बात हकीकत है। और फैसल हसनैन साहब देखते हैं रमीज़ राजा के साथ मिलके बेहतर करते कि नहीं करते, कि वही होगा कि हम वापस से पाकिस्तान में टीम आ रही है फिर मना कर देगी, आएगी नहीं आएगी। और मेरे ख्याल से ड्रॉप एंड पिचेस का भी जो आइडिया है वो फ्लॉप होगा पाकिस्तान में, बिकॉज ड्रॉप एंड पिचेस का आइडिया पहले कभी नहीं आया। नई चीज़ लेके आते हैं मार्केट में, लेकिन उसका जो विजन है वो विजन यही है कि भाई विकेट ऐसी होगी, बाउंस होगा, ये होगा वो होगा, लेकिन उससे कुछ होगा नहीं। आप ग्रास रूट लेवल से अपनी विकटें बनाना बेहतर करें, अच्छे अच्छे क्रिएटर्स लेके आए, क्यूरेटर्स पे इन्वेस्ट करें, हाई प्रोफाइल क्रिएटर्स लेके आए और आपको जो है अच्छी विकटें बना के देंगे। तो गाइस ये यहाँ पर थोड़ी सी बात करनी थी आप लोगों से। तो thank you very much guys for watching my channel. अपना परिवार का बहुत बहुत प्लीज़ ख्याल रखेगा, बिकॉज लहर जो है वो दोबारा चल पड़ी है और इसके अंदर हमने अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल रखना है। नमस्कार, जय श्री।